एक समय की बात है एक गाउं में धेर सारे मुर्गे राते थे गाउं के बच्चे ने किसी एक मुर्गे को तंग कर दिया था मुर्गा परिसान हो गया उसने सोचा अगले दिन सुबह मैं आवाज नहीं करूँगा सब सोते रहेंगे तब मेरी अहमियत सबको समझ में आएगी और मुझे तंग नहीं करेंगे मुर्गा अगली सुबह कुछ नहीं बोला सबी उठकर काम में लग गए इस पर मुर्गे को समझ में आ गया कि किसी के बीना कोई काम नहीं रुपता सबका काम चलता रहता है मैतिक सिक्षा घमन नहीं करना चाहिए आपकी आमियत लोगों को बीन बताए पता चलता है